BCAA या इलेक्ट्रॉल इंट्रा Workout Workout करते वक्त क्या पीना चाहिए? आजकल बहुत सारे लोगों को इलेक्ट्रॉल पीते ही चमत्कारिक शक्तियों का एहसास हो रहा है, लग रहा है कि Workout में गजब जान आ रही है। इलेक्ट्रॉल होता क्या पहले ये समझते हैं। सॉल्ट्स होती हैं और बॉडी को हाइड्रेट करती हैं। हाइड्रेशन में क्या क्या जरूरी है? सिर्फ पानी जरूरी है ना, सॉल्ट्स, क्योंकि जो muscle कॉन्ट्रैक्शन होता है उसका सिग्नल नर्व्स के थ्रू इलेक्ट्रोलाइट से जाता है। इलेक्ट्रोलाइट में क्या क्या आता है वो भी समझ लेते हैं। सोडियम, पोटेशियम ये मेन होते हैं और सोडियम सबसे ज़्यादा मेन होता है। मतलब अगर पूरी वैल्यू 100 माने तो सोडियम 70 होता है इसमें, बाकी चीज़ें भी थोड़ी थोड़ी आती हैं। सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम और क्लोरीन या क्लोराइड ये होते हैं इलेक्ट्रोलाइट्स। आपके पानी के साथ ये होना बहुत ज़रूरी है, जब तक ये नहीं होंगे muscle में सिग्नल नहीं जाएगा और पंप नहीं आएगा। तो इसीलिए लोगों को लगता है कि अगर हम इलेक्ट्रोलाइट लेते हैं तो पंप बहुत अच्छा आता है, जो कि अगर वो आ गया तो इंट्रा Workout का आपका काम तमाम खत्म हो गया आपका इंट्रा Workout. लेकिन दिक्कत क्या है, इलेक्ट्रॉल लेना बिना सोचे समझे डेंजरस भी हो सकता है। बहुत ज़्यादा अगर आप इंटरनेट पे देख के इलेक्ट्रॉल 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 कर रहे हैं तो वो आपको हार्ट अटैक की स्थिति तक भी पहुंचा सकता है। एक दो दिन में नहीं, तीन चार महीना में नहीं, लेकिन अगर लगातार करते रहेंगे तो आपकी बॉडी में बहुत डैमेज होगा, हार्ट अटैक आ सकता है। समझते हैं क्यों, बहुत बड़ा स्टेटमेंट दे रहा हूँ। जब कंपटीशन होता है तो बॉडी बिल्डर्स क्या करते हैं, बॉडी को ड्राई करते हैं। ड्राई कैसे होती है बॉडी? पानी दो तरीके का होता है, स्किन के नीचे और muscle के अंदर। तो लोग डायूरेटिक लेते हैं, बॉडी बिल्डर्स डायूरेटिक लेते हैं, सबको पता है। डायूरेटिक क्या करता है, बॉडी से पानी को बाहर फेंक देता है। वो देखता नहीं कि वो स्किन के नीचे का पानी है या muscle के अंदर का पानी है, वो पानी बाहर फेंकता है। लेकिन कुछ ट्रिक्स ऐसे होती है जिससे आप बॉडी को ट्रिक कर सकते हैं, वो स्किन के नीचे का पानी फेंके, muscle के अंदर का पानी बाहर ना फेंके। रोज आप देखते हैं बॉडी बिल्डर लास्ट में सॉल्ट, सॉल्ट कम करते हैं, ज़्यादा करते हैं, फिर जस्ट कॉम्पिटिशन में जाने से पहले सॉल्ट लोड कर लेते हैं, पानी लोड कर लेते हैं। तो वो ट्रिक्स होती है। लेकिन कैसे होता है डायूरेटिक, लेसिक्स हो गई, डायाजाइड हो गई, ये सब एक बहुत, ये बैंड सब्सटेंसेस होते हैं बाय the way. लेकिन ये करती क्या है, ये पानी को नहीं फेंकती, ये इलेक्ट्रोलाइट्स को आपकी बॉडी के बाहर फेंकती हैं। और जहां इलेक्ट्रोलाइट जाता है, समझ लो इलेक्ट्रोलाइट ये है और ये पानी है, तो the water follows the electrolyte. Electrolyte जहां जाएगा पानी उसको फॉलो करेगा। इलेक्ट्रोलाइट बाहर गया, आपकी बॉडी से सोडियम पोटेशियम बाहर गया, पानी वहां निकल जाएगा। आपका मेन पर्पस होता है बॉडी से सोडियम को निकालना, लेकिन ये डायूरेटिक्स क्या करती है, सोडियम पोटेशियम और बाकी इलेक्ट्रोलाइट्स को भी बाहर निकाल देती है। यहाँ पे डेंजर आता है। हर चीज़, हर muscle का कॉन्ट्रैक्शन इलेक्ट्रोलाइट्स पे डिपेंड होता है और हार्ट भी एक muscle है। अगर इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस होगा तो हार्ट को पंप करने के लिए सिग्नल ठीक से नहीं आएगा, इसीलिए हार्ट अटैक बढ़ जाता है। तो सोडियम और पोटेशियम का आ, सही मात्रा में रिलेशन होना बहुत ज़रूरी है। लेकिन जब ये इलेक्ट्रो, जब ये डाययूरेटिक्स बाहर फेंकते हैं इलेक्ट्रोलाइट्स को, तो सोडियम भी गया, पोटेशियम भी गया, सब बाहर गया। अब इलेक्ट्रोलाइट देने, लेने में दिक्कत क्या है? हमारी बॉडी सिर्फ और सिर्फ सोडियम लूज करती है नॉर्मल कंडीशंस में। अगर आप भाग रहे हैं मैराथन, गर्मी में धूप में काम कर रहे हैं, क्रिकेट खेल रहे हैं, गर्मी में धूप है, पसीना आ रहा है, सोडियम लूज हो रहा है। आप, और ये इस वीडियो की सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है, आप पोटेशियम नहीं लूज करते नॉर्मल कंडीशंस में। आप पोटेशियम कब लूज करते हैं? जहाँ जब आप बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा ड्रिंकिंग करते हैं, अल्कोहल ड्रिंक करते हैं, जब आपको डायरिया होता है, मतलब लूज मोशन होता है, या आपको वॉमिटिंग होती है, और उसी केस में डॉक्टर आपको इलेक्ट्रॉल या ओ आर एस रिकमेंड करता है। तो पोटेशियम आप तभी लूज करते हैं और इलेक्ट्रॉल लेके आप पोटेशियम को रिप्लेनिश करते हैं अपनी बॉडी में। अदरवाइज पोटेशियम जो आ रहा है जा रहा है वो बहुत माइन्यूट क्वांटिटी में चेंज होता है। स्वेटिंग से, ब्रेथ से, heavy ब्रीदिंग करें, दौड़ के heavy ब्रेथ से भी आप जो एयर लूज करते हैं, जो मॉइस्चर लूज करते हैं, जो पानी लूज करते हैं बॉडी का, सिर्फ सोडियम लूज करते हैं। लेकिन आपको लगा इलेक्ट्रॉल से पावर आती है gym में, आप पोटेशियम पहले जा रहे हैं, बॉडी में सोडियम और पोटेशियम का इम्बैलेंस हो जाएगा। हार्ट से पंगे मत लो, दिक्कत हो सकती है। सिर्फ आप नमक डाल लीजिए, कोई भी जो प्री Workout ले रहे हैं उसमें सिर्फ नमक डाल लीजिए, इलेक्ट्रॉल के झंझटों में मत पड़िए। बहुत ही बेवकूफ़ी वाली डिसीजन होगी आपकी इलेक्ट्रॉल पे जाना। और मैं तो कहता हूँ कि नमक की भी ज़रूरत नहीं है आपको। अगर आप gym एक घंटा Workout कर रहे हैं, भाई नाइन्टी परसेंट gym तो एसी होता है, एसी ना भी हो पंखा भी है तो कड़ी यार छत तो होगी ना, धूप पे तो Workout नहीं करे ना भाई, तो सेंस ही नहीं बनता यार इलेक्ट्रॉल लेने का gym के अंदर तो। लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है कि आज सुबह से शाम मैंने भागा दौड़ी की है, मेरा निकल गया है, थोड़ा सा आप नमक ले लीजिए, इनफ है। अगर आप एक केला भी खा रहे हैं दिन में, उससे इनफ पोटेशियम आ जाएगा। आपको इलेक्ट्रॉल लेने की ज़रूरत नहीं है भाई। वो सिर्फ जब वॉमिटिंग हो गई, डायरिया हो गया, उस केस में आप लीजिए, जब बहुत ज़्यादा पोटेशियम आपका निकल रहा है। बॉडी पोटेशियम निकाल ही नहीं रही, आप पोटेशियम पहले जा रहे हैं, आप सॉल्ट इंबैलेंस कर देंगे, आगे जाके दिक्कत हो जाएंगी आपको। ये रहा मेरे पास इलेक्ट्रॉल और ये रहा एक ओ आर एस। इस पैकेट को ध्यान से अगर देखेंगे, इसमें क्या लिखा है, सोडियम पचहत्तर है, इसमें पोटेशियम बीस है, क्लोराइड पैंसठ है, और बाकी जो मैग्नीशियम और कैल्शियम है वो है नहीं, क्योंकि वो आप इतना ज़्यादा लूज़ करते भी नहीं है, ना तो डायरिया में ना वॉमिटिंग में। बाकी इसमें डेक्सट्रोज पड़ा हुआ है जो कि ग्लूकोज होता है, और विटामिन सी के लिए सिट्रेट पड़ा हुआ है। Fluid requirement for maintenance and replacement of losses, तो जो आपका लॉस हो रहा है उसके लिए है। gym में आपका पोटेशियम वोटेशियम कैल्शियम क्लोराइड कुछ लॉस ही नहीं हो रहा, और आप ऊपर सिस्टम में इलेक्ट्रॉल को पहले जा रहे हैं, तो इम्बैलेंस बॉडी में बनना लाजमी है। उसको मत करिए। उसकी जगह आप क्या ले सकते हैं, आप बी सी डबल ए लीजिए। बी सी डबल प्रोवन है, हंड्रेड परसेंट काम करता है। फर्स्ट टाइम जब मैंने बी सी डबल ए लिया था, मुझे आज भी रिमेंबर, मैं पहले स्क्वाट मारता था, फिर लेग प्रेस मारता था, फिर मैं लंजेस पे आता था, <clears throat> या एक, एक और फिर लेग एक्सटेंशन करके। तो लंजेस आते आते क्योंकि heavy, और मैं पहले बहुत वॉल्यूम करता था, चार चार सेट में हर एक्सरसाइज करता था, क्योंकि उस समय मेरी छब्बीस सत्ताईस, तो मैंने फर्स्ट टाइम जब बी सी लिया था, वो मुझे आज भी याद है, अनफ्लेवर्ड था, थोड़ा सा कड़वा लगता था, पीने का मन नहीं करता, पर मैंने कहा यार टेस्ट वेस्ट छोड़ो, फंक्शन बॉडी के लिए ज़रूरी है। तो जिस दिन से मैंने बी सी डबल ए लिया ना, मेरे को लंजेस मारते हुए भी थकान कम होती थी और लगता था कि और देर तक Workout कर सकता हूँ। तो definitely it works, B C double A काम करता है hundred percent and personal experience से बोल रहा हूँ। तो आप बी सी डबल ए ले सकते हैं। और अगर आपको जिस दिन लगे कि बहुत ज़्यादा धूप में आज मैंने मगजमारी हो गई मेरी, बहुत हल्का सा आप सॉल्ट ले लीजिए, चलेगा आपके लिए। You don't need to have Electral unless you are sick. तो thank you for watching this video. I hope clear कर दिया मैंने confusion and happy working out. पेल के मारो weight दबा के।